बैंक भी वहां पे उधर इस एरिया के अंदर।
हाँ हाँ बैंक, ये बैंक ऑफ बड़ौदा देखो सामने ही है।
अरे क्या कहने, क्या कहने। ये बेसिकली आप जहाँ पे हैं ये एक गांव है, विलेज है ये।
गांव है, गांव है ये India वाले। India आज कहाँ जा। मैं कल असर की नमाज से पहले पढ़ने के लिए हमारे घर के पास बैठा था, कुरान शरीफ पढ़ रहा था, तो एक आदमी आया मांगने के लिए, बोलता है कि हमें अल्लाह के नाम पे कुछ दे दो, कुछ दे दो। तो मैं बोला यार कुछ छुट्टा पैसा नहीं है। तो मैं यार, तो उसने क्यू कार्ड निकाला, वो गूगल पे। मैं कसम से हैरान हो गया हूं।
ये आप भारत की बात बता रहे हैं ना मुझे?
आप भारत की भारत की कल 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 की बात कर रहा हूं, गई कल की बात कर रहा हूं कि उसने गूगल वो, वो क्यू कोड निकाला कि इसमें डाल दो। नहीं, मैं अली भाई कुरान से पढ़ के इतना हंसा कि यार हमारे मोदी ने हंड्रेड परसेंट India को डिजिटल डिजिटल बना दिया। एक भीख मांगने वाला भी क्यू कोड।
यूनुस भाई ये किस जगह की बात बता रहे हैं आप मुझे? भारत में गुजरात के अंदर ही?
ये कल मेरे गांव की मेरे गांव की बात कर रहा हूं, मेरे गांव की। वो बाहर से मांगने के लिए गांव में गांव में
गांव में, गांव के अंदर इस तरह के डिजिटल वो, वो मांगने वाला उसको।
मैं हाँ हाँ मांगने वाला। उसने मेरे को, मैं इतना हंसा, मैं अल्लाह अल्लाह आपके माइंड में किस तरह घुसा दिया है वही समझ नहीं पड़ती, बस कसम से वही समझ नहीं पड़ती यार कि तुम लोग कैसी कैसी तुम्हारी आवाम बात करती है, वही समझ नहीं पड़ती बस।
अल्लाह,
I love my Gujarat, I love my India. हमारा ईमान इतना मजबूत है, हम पहले अपने देश को सामने रखते हैं। I love my India. यहाँ गाड़ी और बाइक की बात छोड़ो तुम। <laughs> बहुत खुश है, बहुत। मोदी साहब ने, हमारे पीएम ने हमको बहुत कुछ दिया। नहीं अली भाई, सबसे ज्यादा सबसे बड़ी हमारी इज्जत है। मैंने जो बाइक अभी 2020 में यूनिकॉर्न ली थी, 150 यूनिकॉर्न होंडा की।
कोई पांच छह लाख की तो आई होगी।
ना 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 ना, मेरे पास बिल पड़ा है, 89,000 की मैंने ली थी,
हैं कितने की?
89,000।
Hello viewers, this is Ali Raza and you are watching my YouTube channel Catalyst Records. नाजरीन, आज हम बात करने जा रहे हैं गुजरात के मुसलमानों के हवाले से। अगर देखा जाए तो बहुत सारे लोग जो है वो Pakistan के अंदर अगर बात की जाए Indian Muslims की, तो कहा यह जाता है कि ज़रा वहां पे जाके गुजरात के मुसलमानों का एक दफ़ा हाल तो देखो। अब बहुत सारे लोगों से जब मैं सुन रहा था तो मेरे दिल में एक ख्वाहिश पैदा हुई कि Pakistan में बैठ के एक मुसलमान कैसे ये कह सकता है कि गुजरात के मुसलमानों का हाल बहुत बुरा है। ये यकीनन एक गुजरात में रहने वाला मुसलमान ही बता सकता है कि गुजरात में लोगों का क्या लाइफस्टाइल है। उस हवाले से यूनुस भाई गुजरात से ताल्लुक़ रखते हैं, भारत में जो गुजरात है उधर से ताल्लुक़ रखते हैं, मुसलमान मुस्लिम कम्युनिटी से इनका ताल्लुक़ है।
और गुजरात के अंदर है। आज हमने इनको मदऊ किया अपने प्रोग्राम के अंदर। इससे कबल के अगर हम यूनस भाई की तरफ जाएं, पहले मैं आपको बताता चलूँ, बहुत सारे आप लोगों के मैसेजेस आ रहे हैं और आप आना चाह रहे हैं, हमारी पॉडकास्ट को ज्वाइन करना चाह रहे हैं। अगर आप हमारी पॉडकास्ट का हिस्सा बनना चाहते हैं, आप इंस्टाग्राम के ऊपर मैसेज कर सकते हैं, आप हमारे व्हाट्सएप नंबर के ऊपर हमसे राब्ता कर सकते हैं। कोई भी अगर आप किसी भी एरिया ऑफ टॉपिक पे या कुछ भारत की डेवलपमेंट के हवाले से दिखाना चाह रहे हैं तो आप हमारे नंबरों पे राब्ता कर सकते हैं, हम आपको अपने पॉडकास्ट में मदऊ करेंगे। बगैर टाइम वेस्ट किए मैं यूनस भाई की तरफ चलूंगा ताकि कम टाइम में हम मैक्सिमम जो चीजें हैं वो जान सकें। अस्सलाम वालेकुम यूनस भाई, कैसे हैं आप?
वालेकुम अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह। जी अली भाई, आपकी तबीयत कैसी है?
अल्हम्दुलिल्लाह। यूनस भाई, अ, मेरी आवाज आप तक आ रही है? इजी आप देख पा रहे हैं मुझे?
एक एक आप बराबर एकदम क्लियर आवाज आ रही है।
मैंने थोड़ा सा आपका वैसे इंट्रो करा दिया, लेकिन बेहतर है आप मेरे व्यूअर्स को खुद अपना इंट्रो कराएं कि आप भारत में किस जगह पे मौजूद हैं और क्या।
मैं भारत में गुजरात से हूँ। गुजरात में भरूच के बाजू, अंकलेश्वर के बाजू में गांव है मेरा, सिलुड़ी गांव है, वहां मैं रहता हूँ। मतलब
सही सही सही। तो यूनस भाई, क्या मसरूफियात होती हैं आपकी, क्या काम करते हैं आप वहां पर?
हाँ, मैं फार्मर हूँ।
अच्छा माशाल्लाह, आप आप किसान हैं?
हाँ, किसान हूँ।
चलें, ये तो बहुत जबरदस्त हो गया। इसमें जो किसान से रिलेटेड मसले मसाइल थे हम उस पर भी थोड़ा सा मतलब आ जाएंगे, लेकिन पहले मुझे ये बताएं, पैदाइश आपकी गुजरात की ही है?
गुजरात की ही, गुजरात की ही हूँ। मेरे बाप दादा सब गुजरात के ही है।
मुझे ये बताएं, मुसलमान जो पाकिस्तानी है वो तो कहते हैं कि बहुत बुरा हाल है, मार देते हैं ये वो, आप अभी तक बचे हुए कैसे हैं ये बताएं गुजरात के अंदर?
<laughs> अल्लाह अल्लाह, आपके माइंड में किस तरह घुसा दिया है वही समझ नहीं पड़ती, बस कसम से वही समझ नहीं पड़ती यार कि तुम लोग कैसी कैसी तुम्हारी आवाम बात करती है, वही समझ नहीं पड़ती बस।
मेरे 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 तो माइंड के अंदर ये आ रहा था कि मैं मैं ये सुनूंगा कि मैं गुजरात में पैदा हुआ था, बड़ा जुल्म सितम हो रहा तो मैं दिल्ली चला गया, मैं मुंबई चला गया, मैं गुजरात में नहीं रुका।
<laughs>
लेकिन आप बता रहे हैं आपकी सारी जिंदगी गुजरात के अंदर ही गुजरी है।
सच्ची पूरी पूरी जिंदगी गुजरात में, मेरे बाप दादा सब लोग हम गुजरात में ही है, सब गुजरात में ही पैदा है, गुजरात में ही मरेंगे। I love my Gujarat, I love my India.
मुझे मुझे यूनस भाई ये बताएं, जो गुजरात के सीएम है, क्या नाम है उनका?
आपने पटेल है, इनका नाम पटेल है।
योगी योगी।
नहीं पटेल है।
अच्छा, एक योगी के नाम से भी मेरे ख्याल से चीफ मिनिस्टर है कोई।
आ, आ उत्तर प्रदेश के है, उत्तर प्रदेश के है वो।
अच्छा, वो उत्तर प्रदेश के हैं। उनके हवाले से भी कहा जाता है कि वो बहुत जुल्म सितम करते हैं मुसलमानों पे। ये क्या मतलब इस तरह की क्या खबरें हैं, जरा थोड़ा सा इसको खुल के बताएं आप।
अली अली भाई, मैं आपको एक बात बोला हूँ, मैं पंजाब से लेके कन्याकुमारी तक घुमा हूँ।
पंजाब से लेके अमृतसर लेके लुधियाना में मैं दस दिन रहा था, कन्याकुमारी में मैं मैं रहा था। यार आप कहीं भी India में अकेले घूमे हो, मैं अकेला ही था कसम से, अकेला ही पूरा रेल ट्रेन में, ट्रेन में नहीं, जो ट्रेन में जो जो अपने साथ जो मेरे भाई हिंदू भाई रहते हैं, आपको खाने की भी जरूरत साथ में लग- लो, वो कभी भी किसी ऐसा पूछते नहीं कि आप तुम हिंदू या मुस्लिम हो। हमारा भाईचारा, हमारी एकता जब आप देखेंगे नहीं तो आप हैरान और परेशान हो जाएंगे बस।
मुझे मुझे ये बताएं कि फिर ये जो Pakistan का मुसलमान है, और कोई एक दो नहीं, पूरे Pakistan का यही हाल है कि अगर आप Pakistan में ये पूछें कि भारत में क्या है तो वो आगे कानों को हाथ लगा लेते हैं, वो कहते हैं तौबा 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 तौबा। वो बड़ी मुश्किल हालात में जिंदगी गुजार रहे हैं, उनको तो जान बचानी अपनी मुश्किल हुई है वहां पे।
मैं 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 देखता हूँ, मैं आपकी वीडियो बहुत देखता हूँ, अनम का देखता हूँ, फिर वो निमरा का देखता हूँ, फिर वो शोएब चौधरी का भी देखता हूँ, सना जावेद का भी सब देखता हम सुनते हैं यार, आप लोग कितना इन लोग को डिफेंस करते हैं, उनको बताते हैं यार ऐसा नहीं ऐसा नहीं, फिर भी जाहिल को हम बोलते हैं क्या नहीं India में मैंने तो India ऐसा ही, India ऐसा ही है। आप लोग कितना इन लोग को डिफेंस करते हैं, उनको बता
जी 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 जी। तो ये जितने भी इस टाइम पाकिस्तानी यूट्यूबर्स हैं, ये एक पॉजिटिविटी को ही मतलब ऐड करने के अंदर लगे हुए हैं, लेकिन जो एक आम पाकिस्तानी है, जो एक आम सिटीजन ऑफ Pakistan है, उसकी ये सोच क्यों ऐसी डेवलप हुई?
बात सही।
आपको क्या लगता है कि ऐसा क्या हुआ कि वो ये क्यों सोच रखता है कि भारत का जो मुसलमान है वो बहुत ही, और मुझे बड़ी हैरानगी हुई कि आप देखें, बात ये है कि आप गुजरात से ताल्लुक रखते हैं, आप मुझे वहां पे रह के ज्यादा बेहतर तरीके से बता सकते हैं, बनिस्बत कोई लाहौर में, कोई इस्लामाबाद, कोई कराची के अंदर बैठ के बात करे, उसको क्या पता। जो गुजरात के अंदर है वो ही गुजरात का सही बता सकता है कि मैं किस तरीके से जिंदगी गुजार रहा हूँ।
गुजरात की लाइफ स्टाइल तो ऐसी है कि आप आप यूरोप समझ लो यार।
यूरोप
हाँ यूरोप समझ लो बस। यूरोप वाले भी इतने सुखी नहीं। हमारा एक टाइम होता है, हम हम फार्मर है, हमारा एक टाइम होता है, हम दोपहर को साढ़े ग्यारह बजे खाना खा लेते हैं, दोपहर का
ना करें, साढ़े ग्यारह बजे दोपहर का खाना खा लेते हैं।
बारह बजे, साढ़े ग्यारह बजे तो हमारे लिए बहुत बड़ा टाइम है, नहीं तो ग्यारह बजे तो घर के अंदर से आवाज आ जाता लो खाना खा लो। फजर की नमाज के बाद,
ओहो, यहाँ पे तो नाश्ते नहीं मिलते ग्यारह बजे।
फजर की नमाज पढ़ के आते हैं तो चाय पी ली, चाय पी के फिर खेत में जाते हैं, खेत में जाते हैं नौ बजे आते फिर चाय पी, चाय पी तो फिर जरा पार्लर आने पर ऐसे जरा घूम के आते हैं तो ग्यारह बजे बोलता है खाना हो गया चलो।
तो, तो
खाना खाना खा लिया, बारह बजे सो जाते हैं।
दोपहर बारह बजे।
हाँ दोपहर बारह बजे सो जाते हैं, डेढ़ बजे अजान होती है, नमाज पढ़ी वापस सो जाना है चार बजे तक।
चार बजे फोन बंद, सब बंद, डिस नो डिस्टर्ब, बिल्कुल नहीं, बस।
क्या बात है भाई, क्या बात है। यूनुस भाई, ये तो आप आप बड़ा ही मतलब
खिचड़ी कढ़ी पापड़, एक गुजराती, ए, एक गुजराती, मैं गुजराती बोलता हूँ। <laughs> मैं गुजराती चावल खिचड़ी पापड़ कढ़ी खिचड़ी पापड़ खाना खा के अल्हम्दुलिल्लाह। <laughs>
यूनुस भाई ये बताएं कि जो गुजरात में आप कह रहे हैं कोई मतलब इस तरह की परेशानी नहीं है, जितनी भी मुस्लिम कम्युनिटी है वो बड़ी खुशहाल और बड़ी सुकून में जिंदगी गुजार रही है।
हाँ, बहुत सुकून में, बहुत सुकून में।
तो जो भारत की सरकार है, आप भारत की सरकार से खुश हैं?
हाँ। बहुत खुश है, बहुत। मोदी साहब ने, हमारे पीएम ने हमको बहुत कुछ दिया। नहीं अली भाई, सबसे ज्यादा सबसे बड़ी हमारी इज्जत है। जो भी ऑफिस में हम जाते हैं, जो भी जगह पे, जो भी हमारे हिंदू भाई, यूनुस भाई, भाई के सिवा नहीं बुलाते, बस कसम से भाई के सिवा नहीं बोल पाते यार। जो भी सबसे पहले ऐसा नाम लेके नहीं, सबसे पहले हमको मिलती है।
मैं यकीन करें बड़ा हैरान हो गया हूँ मैं, मेरे पास अल्फाज नहीं है, क्योंकि आप जो बता रहे हैं वो इधर के लोगों की सोच के बिल्कुल बरक्स है।
मैं मैं देखता हूं कि सही आवाम को सही पता ही नहीं चला। आपकी आवाम को एक ही बात दिमाग में घुसाई, India दुश्मन है तुम्हारा, बस।
ऐसा क्यों यूनुस भाई, ऐसा इधर की आवाम को क्यों मतलब ये बताया गया है?
एजुकेशन कम है और कुछ नहीं, एजुकेशन कम है। बेचारी जाहिल प्रजा है, उसके ऊपर ये हुक्मरान ऐसे है कि ऐसे ऐसी बातें करते हैं कभी कभी। वो, वो बीच में शेख राशिद रशीद ने नहीं बोला था कि ऐसे कर देंगे, नहीं ऐसे कर। शेख रशीद साहब को बोलो कि कलमा पढ़ने का भी टाइम नहीं मिलेगा। India इतना आज आगे है।
आप कह रहे हैं कलमा पढ़ने का भी टाइम नहीं मिलेगा, भारत इतना आगे है।
हाँ हाँ, इतना आगे है। शेख रशीद को बोलो कि पहले सिक्सटी फाइव में तो एक अब्दुल हमीद था, आज तो करोड़ों अब्दुल हमीद है India में।
ओहो ओहो।
हर घर से एक अब्दुल हमीद निकलेगा। लेकिन हम सबर करते हैं, हम बोलते नहीं। तुम्हारे यहाँ तो जज्बा बोलता है, जज्बा, जज्बा से पहला ईमान होता है। ईमान बराबर बनाओ। हमारा ईमान इतना मजबूत है, हम पहले अपने देश को सामने रखते हैं। I love my India.
तो ये आप बार बार कह रहे हैं I love my India और मेरे लिए देश पहले है, तो बहुत सारा एक सवाल किया जाता है कि मजहब को ज्यादा वैल्यू देते हैं या कौम नेशन आपके लिए ज्यादा इम्पोर्टेंट है?
Nation, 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 nation से ही अपनी इज्जत। नबी साहब ने क्या कहा? हिब्बुल वतन।
वतन से वफादारी भी ईमान का हिस्सा है।
बिल्कुल बिल्कुल, वफा, वतन से वफादारी तो ईमान का हिस्सा है। व, वतन, हमारा वतन तुम देखो यार एक बार बस, तुम आपको जब भी वीजा मिले तो आप पहले एक बार India देखो।
मैं यूनुस भाई इंशाल्लाह बड़ी कोशिश में हूँ और अभी तो आपको पता है यहाँ पर बंद किया हुआ है, मतलब आना जाना एक दूसरे का। कभी लाइफ में मौका मिला तो मैं जरूर आऊंगा और आप जैसे भाइयों से जरूर मुलाकात करूंगा।
ना ना, इंशाल्लाह इंशाल्लाह आप आओ, जरूर आओ मतलब के।
तो यूनुस भाई वहां पे आप, आपकी पूरी फैमिली आपके साथ ही रहती है?
हाँ, मेरी पूरी फैमिली साथ में रहती है।
थोड़ा सा मुझे बताएं कि मतलब सोर्स ऑफ इनकम जितना वहां के लोगों का है, गुजारा हो जाता है उसमें?
अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, हम लोग शुगर कैन ज्यादा बनाते हैं।
सही।
शुगर कैन हमारी शुगर फैक्ट्री है, हमारे से तीन किलोमीटर पे ही है, गणेश शुगर बटारिया।
अच्छा, तो आप मेरे व्यूअर्स को मुझे दिखा सकते हैं वो जगहें? मतलब अभी तो नहीं, मतलब आगे और वीडियोस हम इसकी एक पूरी चेन स्टार्ट कर सकते हैं एक साथ। मुझे बड़ा बहुत खुशी, मुझे दिल से बड़ी खुशी हुई आपके साथ बात करके।
रमजान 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 के बाद भी आपको शुगर दिखाऊंगा, हमारी शुगर दिखाऊंगा। हमारी अतराफ में अतराफ में पच्चीस शुगर है।
जरूर जरूर जरूर। अच्छा,
नहीं, वो भी सब सहकारी मंदिर है, ऐसे नहीं कि किसी की प्राइवेट। तुम्हारी यहाँ तो सब वडेरे वाली है, यहाँ तो सब सहकारी होती है, जिसमें यूनुस भाई भी प्रमुख बन सकता है, जिसमें मेरे भाई लोग भी प्रमुख बन सकते हैं, कोई भी ओपन मतलब के जिसकी जितनी हम ये है मतलब के।
तो गुजरात में इस टाइम टोटल कितनी कम्युनिटी रह रही है मुसलमानों की?
गुजरात में तो बहुत है, गुजरात में तो समझ लो कि मेरे गांव के आजू बाजू में सब मुस्लिम है, ये साइड पे सब हमारे हिंदू भाई है, मेरे गांव से आधा किलोमीटर पे हिंदू भाई का गांव है, ये साइड पे भी हिंदू, हम लोग सब ये सब एकता होके रहते हैं, मतलब एकता हमारी हमारी एकता सबसे पहली।
कोई कोई लड़ाई झगड़ा वगैरह नहीं होता रहता मतलब हिंदू और मुसलमानों के दरमियान?
वो कोई मैं अली भाई एक बात बोला हूं, मेरा एक दोस्त था वालिया, जिसका पेट्रोल पंप मालिक था हरीश भाई, आज भी वो दो साल पहले इंतकाल हो गया उनका। चालीस साल तक एक कप में से आधी आधी चाय पी, चालीस साल की दोस्ती हमारी।
क्या बात है भाई, क्या बात है।
वो उसका इंतकाल हो गया, उसके बाद मैं मेरे तालुका में जाने के लिए मेरा दिल नहीं करता। मैं हर रोज सुबह नौ बजे वहां पहले पहुंच जाता हूँ, चाय पी, एक सिगरेट पी, हरीश भाई कैसे हो कैसे हो, हाँ चल मैं तो ऐसे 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 हम लोग जबा गपाटा बपाटा ला, फिर मैं घर पे आ जाता हूँ। खेती का बाग पर असर की नमाज पढ़ी, फिर मैं वालिया जाता हूँ, यहाँ से नौ किलोमीटर भी है। फिर रात को सात बजे तक हम बैठते हैं, तो बड़ी जरा कुछ कटलेस मंगवाते हैं, कहीं समोसा नाश्ते मंगवाते, चाय चाय और सिगरेट बस चालीस साल तक।
तो यूनुस भाई सफर किस पे करते हैं आप? बाइक रखी हुई है, गाड़ी रखी हुई है, क्या?
बा, बाइक भी बाइक भी है बाइक भी है गाड़ी भी है निशान माइक्रा मेरे पास गाड़ी भी है बाइकें भी है सब। यहाँ गाड़ी और बाइक की बात छोड़ो तुम। <laughs>
क्या कितने तक की मिल जाती हैं गाड़ियां और बाइकें वहां पे, मतलब क्या वो है?
मैंने मैंने जो बाइक अभी 2020 में यूनिकॉर्न ली थी 150 यूनिकॉर्न होंडा की।
कोई पाँच छह लाख की तो आई होगी।
ना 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 मेरे पास बिल पड़ा है 89,000 की मैंने ली थी।
हैं कितने की?
89,000।
ना करें आप।
अरे यार ये मेरे को आपको दिखाने का तो मैं वीडियो कौन सी साइड से आपको मैं सीधा मैं ये मेरी मैं आपको यहाँ से बता दूंगा। देखो ये ये रही,
अरे क्या कहने भाई, क्या कहने, ये तो बाइक भी बड़ी जबरदस्त है, 150 सीसी।
ये यूनिकॉर्न ये हाँ one fifty C one fifty C one fifty C ये भी है, ये ये स्प्लेंडर है।
ओ हो ओ हो, माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, और कितनी खूबसूरत बाइक।
ने, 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 तीसरी ये रही देखो, ये हमारा काम आ रहा के लिए सब, ये हमारा काम आ रहा है के लिए।
अरे माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। यूनुस भाई आपकी तो जगह भी बड़ी खूबसूरत लग रही है मुझे, ये तो वो ट्रैक्टर है ये तो।
ये ट्रैक्टर है मेरा, ट्रैक्टर है, दूसरा पीछे पड़ा है कुबोटा भी है।
अरे क्या कहने यूनुस भाई, क्या कहने, आपने तो पूरी विलेज लाइफ रखी हुई है अपने पास।
<laughs> नहीं ये सामने बैंक ऑफ बड़ौदा है मेरे, मैं आपको बैंक ऑफ बड़ौदा भी दिखा। सामने ये 25 कदम पे है, 25 कदम पे सिर्फ दिखता है नहीं तुमको?
बैंक ऑफ बैंक भी वहां पे उधर इस एरिया के अंदर।
हाँ हाँ बैंक, ये बैंक ऑफ बड़ौदा देखो सामने ही है, 25 कदम पे।
अरे तो आप मतलब आपके बिल्कुल सामने ही।
हाँ बिल्कुल सामने ही है।
और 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 ये किताबों पे ही काम हो रहा है इधर या ऑनलाइन कोई कंप्यूटर वगैरह भी है अंदर?
अंदर कंप्यूटर वम्प्यूटर सब कुछ मतलब के।
अभी रजिस्टरों पे नहीं लिखते?
ये भाई का देखिए, भाई का देखिए, भाई के देखिए गांव में सब जगह पे। <laughs>
अरे क्या कहने, क्या कहने। ये बेसिकली आप जहाँ पे हैं ये गांव है, विलेज है ये।
गांव है, गांव एक मेरे गांव के अंदर टोटल आबादी मेरा साढ़े तीन सौ घर है और चौदह सौ का तो वोटिंग है सिर्फ।
ओहो यूनुस भाई गांव के अंदर भी बैंक बने हुए हैं।
हर गांव के आसपास, हर गांव के। ने दूसरी बात क्या है मालूम है, जो फार्मर्स को पांच मिनट में लोन मिलती है।
ओहो! क्या बात है भाई, क्या बात है।
ने जीरो ने कितना इंटरेस्ट लेता है मालूम है? तीन टका हमको देना पड़ता है, तीन टका हमारी सरकार देती है, साढ़े तीन टका हमारी सरकार देती है सब्सिडी।
मैं आपको बताऊं, आपने 150 सीसी बताई है कितने की? 89,000 की।
एटी नाइन थाउजेंड की न्यू, ब्रांड न्यू मैंने ली थी।
Pakistan में एक बाइक है 125, होंडा 125।
ने माइक्रा तो अभी जो है मेरा बच्चा जो अभी है वो शॉपिंग के लिए भरूच ले गया, माइक्रा मेरे पास है, निशान माइक्रा।
मैं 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 आपको बता रहा हूँ, एक बाइक है Pakistan में 125 सीसी की, 125।
वो अल्लाह अल्लाह, आपके यहाँ तो
ती, ती, तीन लाख रुपए की है, तीन लाख रुपए की।
आपके यहाँ तो बहुत खतरनाक महंगाई है यार, बहुत महंगाई। मैं देखता हूँ यार, मैं देखता हूँ आटे के लिए लोग को पीछे पीछे दौड़ते हैं यार। वो बहुत
आटे के लिए वो आप बता रहे थे, वो आपने वो वीडियो भी देखी किसी की आटे के लिए।
हाँ देखी, अपनी माँ बहुत जलील होती है, बहुत जलील होती है यार। ऐसा नहीं करो यार, तुम्हारी हुक्मरान को बोलो कि शर्म करो यार। और वो शोएब भाई चौधरी की वीडियो देखी थी, वो बेचारी अपनी माँ पीछे टेम्पो में दौड़ती है, कसम से दया आती है यार, दया आती है।
हम्म।
ये कौन से गुनाह की सजा है?
एक आटे की बोरी के पीछे।
एक आटे की बोरी के पीछे। अल्लाह ने, अल्लाह से दुआ करो यार कि यार ये कैसी हालत है।
अच्छा, भारत में इस तरह नहीं है?
जराक भी नहीं यार, जराक भी नहीं यार, जराक भी नहीं यार, कभी देखा भी नहीं जो।
तो यूनुस भाई वहां पे तो कहते हैं भारत में बहुत गरीबी है, भारत का किसान मर रहा है भूख से और पता नहीं क्या।
<laughs>
यहाँ पे तो मुश, वो ये शुक्र अदा करो कि Pakistan की सरजमीन पे हो, वहां पे तो आधे लोग गुर्बत से भी नीचे लकीर में जिंदगी गुजार रहे हैं, फुटपाथों पे सो रहे हैं, वॉशरूम नहीं है भारत के अंदर।
अल्लाह, अरे अल्लाह, अल्लाह अल्लाह, <laughs> अरे अल्लाह, इतनी गलत बात बताई यार, इतनी गलत बात बताई है कि क्या तुमको बताऊं, क्या बताऊं मैं बस तुमको। भारत के किसान ने जो भी गुजरात के किसान, अल्लाह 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 अल्लाह, मैं क्या बताऊं।
मैं मैं यूनुस भाई इधर एक आम पाकिस्तानी की आपको सोच बता रहा हूँ। भारत में गुर्बत बहुत ज्यादा है, भारत में वॉशरूम नहीं है, वो वहां पे खवातीन वॉशरूम नहीं कर सकती, वहां पे बहुत ज्यादा महंगाई है, वहां का किसान वहां की सरकार से नाखुश है। आप हमारा टीवी चैनल लगा के देख लें, वो बता रहा है कि किसानों की हड़ताल हो रही है, मोदी सरकार बहुत जुल्म ढा रही है और गुजरात के मुसलमानों का कत्ले आम हो रहा है सड़कों पे।
अल्लाह अल्लाह, नहीं,
ये सारी चीजें हमारा मीडिया बता रहा है, हमारी आम आवाम की ये सोच है।
अरे वो वो तुम्हारी मीडिया ने ही ऐसी इतनी गलत गलत आवाम के अंदर जो बात डाली नहीं है, नहीं वो निकलती नहीं कि यार India में ऐसा है, India में ऐसा है। वो पहले की कोई मूवी दिखाते हैं ना, पहले नाइनटीन सिक्सटी वन की ऐसी है, वो इसके ऊपर से बता दे रहे हैं कि भाई ये India में, India आज कहाँ जहाँ। मैं कल असर की नमाज से पहले पढ़ने के लिए हमारे घर के पास बैठा था, कुरान शरीफ पढ़ रहा था, तो एक आदमी आया मांगने के लिए, बोलता है कि हमें अल्लाह के नाम पे कुछ दे दो, कुछ दे दो। तो मैं बोला यार कुछ छुट्टा पैसा नहीं है। तो मैं यार, तो उसने क्यू कार्ड निकाला, वो गूगल पे। मैं कसम से हैरान हो गया हूं।
ये आप भारत की बात बता रहे हैं ना मुझे?
आप भारत की भारत की कल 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 की बात कर रहा हूँ, गई कल की बात कर रहा हूँ कि उसने गूगल वो, वो क्यू कोड निकाला कि इसमें डाल दो। नहीं, मैं अली भाई कुरान से पढ़ के इतना हंसा कि यार हमारे मोदी ने हंड्रेड परसेंट इंडिया को डिजिटल डिजिटल बना दिया। एक भीख मांगने वाला भी क्यू ये कल मेरे गांव की मेरे गांव की बात कर रहा हूं, मेरे गांव की।
यूनुस भाई ये किस जगह की बात बता रहे हैं आप मुझे? भारत में गुजरात के अंदर ही?
वो बाहर से मांगने के लिए गांव में, गांव में
गांव में? गांव के अंदर इस तरह के डिजिटल वो वो मांगने वाला उसको?
मैं हाँ हाँ, मांगने वाला। उसने मेरे को, मैं इतना हंसा, मैं इतना हंसा कसम से, मैं असर की नमाज के बाद भी मैं हंसा बस कि अल्लाह।
अल्लाह। ओए होए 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 होए, मैं तो यकीन करें, मैं तो सोच भी नहीं सकता जो आप बता रहे हैं। ये चीज तो शायद यूरोप में भी नहीं होगी।
<laughs> हाँ, अब यूरोप में मैं इतना हंसा कि खरे कर हमारे पीएम ने इंडिया को डिजिटल बना दिया।
क्या बात है भाई, क्या बात है।
हंड्रेड परसेंट डिजिटल, हंड्रेड परसेंट डिजिटल बना दिया।
ओहो, क्या कहने, क्या कहने। मतलब एक मोदी पूरे भारत में छाया हुआ है।
हाँ, अरे पूरी दुनिया में, <laughs> पूरी दुनिया में।
हाँ, अभी अभी आप देखें वर्ल्ड के जो लीडर्स की आई है रेटिंग, उसमें आपका जो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी हैं वो सरे फहरिस्त हैं।
हाँ। उसकी पॉलिसी, हमारे पीएम की पॉलिसी क्या है मालूम है अली भाई? आपको जो गवर्नमेंट जो सब्सिडी देती है वो सीधे दिल्ली से यूनुस भाई के अकाउंट में आनी चाहिए, बीच में कोई नहीं आना चाहिए कि पैसा इधर उधर हो जावे।
यूनुस भाई बड़ी मतलब मुझे ब- ब- बड़ा आपने मुझे शॉकिंग कर दिया, मैं बड़ा शॉक्ड हो गया हूँ आपकी बात सुन के कि एक मांगने वाला डिजिटल वो कह रहा है कि अगर तुम्हारे पास पैसे नहीं है तो तुम इसमें इसमें डिपॉजिट कर दो।
जो हाँ हाँ, छुट्टा नहीं था, छुट्टा नहीं था, कसम है। मैं इतना हंसा, मैं इतना हंसा कि यार मैं खुद हैरान पड़ गया। देखो वो उसकी तौहीन होती है, इसलिए मैंने वीडियो में फोटो वोटो नहीं पा रहा, मतलब कि वो गरीब आदमी, पर मैंने सोचा है कि यार देखो कहां तक पहुंच गई है यार।
ओ, और ये गांव की बात बता रहे हैं आप, शहर की नहीं मुझे बता रहे।
<laughs> नहीं, गांव की, ओरिजिनल गांव, मेरा गांव जो मैं दिखाता हूँ, मेरे गांव के, मैं जब ये झूले पे बैठा हूँ नहीं, मैं यहीं यहीं पे पढ़ने के लिए बैठा था, यहीं पे ही नहीं, ये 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 यही जगह पे मैं, ऐसा नहीं, यही जगह पे ये होटली, यानी ये, ये मेरी होटली, यहाँ पे वो आदमी यहाँ खड़ा हो गया, मेरे को बोला नहीं यहाँ खड़ा हो गया, ऐसा कार्ड दिखाया गूगल पे का।
ओ
<laughs> मैं बोला यार क्या बोले।
यूनुस भाई, मैं यकीन करें इंटरव्यू से पहले तो मैं ये चीजें एक्सपेक्ट ही नहीं कर रहा था जितनी इंफॉर्मेटिव बातें आप बता रहे हैं। और अब भी अगर पाकिस्तानी सरकार, पाकिस्तानी अवाम ना समझे तो इनकी फिर मत मारी हुई है।
हाँ। हाँ। मत मत मार के उनके अंदर शऊर नहीं है, मतलब कि अकल नहीं है। तो फिर अभी भी जागो यार, अभी भी अकल ले लो, अभी एजुकेशन के आप बराबर एजुकेशन लो आप पहले बराबर। हमारे बच्चे सब पहले एजुकेशन, दीन का भी काम है, पढ़ते भी है, कुरान शरीफ भी, हाफिज भी है, सब कुछ है, लेकिन एजुकेशन सब
यूनुस भाई मुझे ये बताएं, सब्जी मंडी कितनी दूर है आपके घर से?
घर पे होम डिलीवरी देने के लिए आता है, अब भी गया होम डिलीवरी देने के लिए आता है।
विलेज में?
हाँ, होम डिलीवरी के लिए, होम डिलीवरी के लिए आता है। वो यार क्या बताएं। <laughs>
यूनुस भाई ना करें, मैं आप क्या बातें बता रहे हैं, मैं तो आपकी बातें सुन के बड़ा हैरान हो गया हूँ।
कल, कल अभी गया, अभी गया वो लाड़ी वाला, अभी गया, अब भी लाड़ी वाला गया, अब भी लाड़ी वाला गया। अभी तुम्हारी बहन ने वो लौकी ली है, वो हमारे ये इसके लिए वो दूधी बोलते हैं लौकी, और फिर वो दूसरा क्या लिया, टमाटर लिया है। मैं, मैं देख रहा था, मैं बाहर बैठा था, देख रहा था, उन लोगों ने ले लिया। हाँ देखो सब बेचने वाले आते हैं नहीं, देखो गाड़ी पर बेचने के लिए आता है।
ओहो
<laughs>
यूनुस भाई, बड़ा ही मतलब मुझे बड़ा ही मतलब इंटरेस्टिंग लगा आपसे बात करके, और बड़ा मतलब आप दिल खुश हो गया, यकीन करें अ, अल्लाह गवाह है, मेरा दिल बड़ा खुश हो गया, मुतमईन हो गया मैं आपसे बात करके।
यस, बस बात सही, बात सही है, बात सही है अली भाई, बात सही है। लेकिन वो क्या है, जो, जो हम या जो एग्रीकल्चर है इन हिंदुस्तान में सबसे, सबसे ताकतवर एग्रीकल्चर लोग हैं, हम फार्मर लोग हैं।
तो ये जो अभी पिछले दिनों मीडिया दिखा रहा था कि वहां का फार्मर बड़ा वो हुआ है, प्रोटेस्ट कर रहे हैं वो, और बड़ा मतलब हमारा मीडिया इसको बहुत उठा रहा था इस चीज को।
मैंने तकरीबन आपको एक मैं एक एग्जांपल दूं, हमारे पहले फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर थे अटल बिहारी वाजपेयी जी, जो आपके Pakistan भी आए थे।
ठीक है।
मैंने उसका एक भाषण सुना था कि मेरे देश वालों, मैं तुमको बताऊं, फैक्ट्री चाहे कुछ भी बना लेगी, फैक्ट्री वाले इंडस्ट्री वाले कुछ भी बना देंगे, वो बल बड़ी चीज बना देंगे, लेकिन एक गेहूं का गंदम का दाना नहीं बनाएगी। एक गंदम का दाना फैक्ट्री नहीं बनाएगी, चाहे अमेरिका हो चाहे कोई भी टेक्नोलॉजी वाले हो, वो एक गंदम का दाना, एक चा-, राइस का चावल नहीं बना, वो मेरा किसान ही बीज करता है। इसलिए हमारे पीएम को भी इतनी फिक्र है नहीं, हिंदुस्तान के कि-, किसान के खिस्से में पैसा आता है ना मार्केट में पैसा।
क्या बात है, क्या बात है।
बस बोलो।
मुझे आपकी वो जो बात याद आई ना कि वो मांगने वाला आया तो उसने कहा अगर पैसे नहीं है तो मुझे इसमें भेज दो, तो वो बात तो आप यकीन करें वो तो यूरोप में भी नहीं होगी चीज।
जो मैं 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 जो <laughs> छूटा छुट्टा नहीं था, छुट्टा नहीं था मेरे पास, मेरे छुट्टा नहीं था मेरे पास। मैं पढ़ने के लिए बैठा था, मैं पढ़ता था तो छुट्टा नहीं था। मैं भाई मेरे पास यार यार तो अभी मांगने मेरे पास छूटा नहीं चले, मैं मस्जिद में आता हूँ। तो आहिस्ता से बोला कि ये यू कार्ड में आए, इसमें डाल दो नहीं जरा गूगल पे। और मैं मैंने कुरान शरीफ बंद कर दिया। मैं बोला यार मेरा वजू टूट गया, मैं वापस मैं असर की नमाज में गया, मैं हंसता रह गया बस।
यूनुस भाई मुझे ये बताएं, आप कित किस किस टाइम इजीली अवेलेबल होते हैं? मैं चाहता हूं कि आपके साथ ये सिलसिला जुड़ा रहे और जितना हो सके हम आपस में गुफ्तगू करते रहें।
इंशाअल्लाह। एक तो आपकी बात है, आप सेम गुजराती जैसे लगते हैं। आप जो बात करते हैं वो गुजराती लहजा वाली बात करते हैं, गुजराती बस हम जरा ऐसे गुजराती जैसी बात करते हैं।
असल में बैकग्राउंड तो आपको पता है, हमारे दादा और परदादा तो India से ही आए ना, मतलब हमारे दादा भी India से ही माइग्रेट होके इधर आए पंजाब में।
हाँ यार मैं मैं तुमको क्या, मैं दो हजार उन्नीस में मैं पंजाब गया था। पंजाब में जरा गया था, मैं एक शायर का बहुत शौकीन था, साहिर लुधियानवी का, अभी भी है। मैं जरा साहिर का जरा मैं जरा जब मेरे को ऐसा ये चल गया था, जरा मैं लुधियाना आके आता हूँ, तो मैं जहाँ वहाँ लुधियाना गया, तो फिर मैं जुमा मस्जिद में गया। जुमा मस्जिद में मौलवी उस्मान लुधियानवी के साथ मेरा इंटरव्यू हुआ। ये है यूनुस भाई कहाँ ये है, यानी गुजरात वाले की इज्जत बहुत, गुजरात के मुसलमान की इज्जत बहुत हिंदुस्तान में।
क्या बात है, क्या बात है।
हिंदुस्तान के कोई भी कोने में गुजराती चला जाता है नहीं, उसकी इज्जत बहुत रहती यार। वो वो दया वाली कौम है। हम लोग जो दया दया यार, नहीं यार ऐसा नहीं यार, भूखा है तो खाना खा ले, ये है ये है। तो हमारी India में सब जगह पे बहुत इज्जत करते हैं।
आपने यूनुस भाई दो तीन काम करने हैं अब आपने।
हाँ।
एक तो आपने मुझे भारत फिराना है, ज्यादा दूर नहीं, अपने घर के आसपास के एरियाज, किसी जगह पे आप काम पे जाएं, आपको लगे कि ये चीज दिखाने वाली है, आपने मेरे तुफैल पूरे Pakistan को ये दिखाना है कि देखो हमारा भारत कहाँ चला गया, तुम कहाँ पे हो।
मैं मैं दिखाऊं। हाँ बहुत सच्ची में बराबर है, बिल्कुल बात सही है, बिल्कुल बात सही है।
ये देखिए, मैं यकीन जाने आपका मेरा कोई ताल्लुक नहीं था, लेकिन एक इंटरनेट के थ्रू, एक मोबाइल के थ्रू और बड़ा ही मतलब प्यारा रिश्ता जो है वो हमारा आपस में एक यूट्यूब ने डेवलप किया है।
हाँ हाँ बात बात सही है, बात सही है, बात सही है। नहीं तुम लोगों तुम तुम चार पांच
और और मैं ये चाहूंगा कि ये ताल्लुक मजीद मजबूत हो।
तुम चार पांच यूट्यूबर है, मैं इनका देखता हूँ जो तुम्हारा पहले देखता हूँ, फिर वो फैसलाबाद वाले अपने मुजफ्फर भाई चौधरी का देखता हूँ। उनका तो बेचारे का वो जो आटे का ने वो जो बता रहे उसने रोज यार, मैंने परसों उनका एक वीडियो देखा कोई टेम्पो वाले के साथ, वो टेम्पो वाले के ड्राइवर बोलते कि लाल मिर्ची में रोटी डूबे को खाते हैं। अल्लाह अकबर, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मैं बोला यार ये कैसी यार कैसी हालत है।
मैंने यार देखा कि यार अल्लाह अल्लाह पाक तो हर की शर्म आबरू की इज्जत रखना, मतलब कि ये आपकी हुक्मरानों ने आपका ऐसा कर दिया, मतलब यानी पब्लिक को बता, गलत बताया, मतलब जो भी दिखाया वो गलत गलत दिखाया सब। हाँ जो मारे साहब मेरा पोता है,
अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप?
देखो तेरे पूछे,
माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत बहुत प्यारा है माशाल्लाह।
<laughs> हंजला नाम है इसका।
माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह ताला जिंदगी करे और सेहत के साथ तालीम हासिल करे।
आमीन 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 आमीन।
बड़ी खुशी हुई मुझे आपसे बात करके यूनुस भाई, और ये सिलसिला इंशाल्लाह जुड़ा रहेगा, हम इसी तरह वीडियोस करते रहेंगे साथ साथ जब तक एक जब तक चेंज नहीं ना आ जाता।
हाँ जी, जो हाँ, तो नहीं, वो, वो दूसरी बात बात आपको मैं बोलने को भूल गया, मैं आपको बोलने के हॉस्पिटल भी है मेरे गांव में, चौबीस कलाक डॉक्टर, हाँ चौबीस कलाक डॉक्टर, चौबीस घंटे,
हॉस्पिटल भी है? ओहो, बैंक भी है, हॉस्पिटल भी है भाई।
दस रु, दस दस रुपया दस दस रुपया दस रुपया फी और पचास रुपया फी।
आपने क्या कहने यार, क्या कहने यूनुस भाई, क्या कहने। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, माशाल्लाह माशाल्लाह।
हॉस्पिटल भी है।
ये तो आप, मुझे तो लग रहा है आप जन्नत में रह रहे हैं।
हाँ अब मैं बोला नहीं आपको कि आपके हमारी लाइफ स्टाइल आप एक बार देख लेंगे तो हैरान हैरान हो जाएंगे।
यूनुस भाई, एक एक करके मैंने जो है ना सारी चीजें आपके साथ एक्सप्लोर करनी है, मैंने सारी चीजें देखनी है आपके साथ।
इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह मैं दिखाऊंगा बस रमजान के बाद,
जब जब आप जब जब आप इजीली अवेलेबल हो।
रमजान के बाद मैं इजी अवेलेबल आपको मिलूंगा रमजान के बाद। मैं मेरा दोस्त सब मेरे हिंदू,
अल्लाह ताला के फजलो करम से माशाल्लाह आज सोलहवां रोजा है।
हाँ सोलह हमारे यहाँ आज पंद्रहवा है,
अच्छा, आपके यहाँ पंद्रहवां है, हम Pakistan में सोलहवां रोजा है आज।
आज पंद्रह बराबर है।
तो ये है कि आधे आधे रोजे तकरीबन गुजर गए, आधे रह गए हैं।
मैं सब मेरे दोस्त लोग को भी दिखाऊंगा आपको। हाँ बात सही है, बात सही है,
अल्लाह ताला खैर व आफियत के साथ ये रोजे भी गुजारे।
बस
राब्ते में रहूंगा आपके साथ, और रमजान के बाद भी हम कोशिश करेंगे इन चीजों को कवर करें साथ साथ।
इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। ओके, तो दुआ में याद करना खास।
बहुत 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 अच्छा लगा यूनुस भाई। और जाते जाते मैं यही कहूंगा, जितने भी व्यूअर्स देख रहे हैं वो कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बताएं कि वो यूनुस भाई को मजीद किस टॉपिक पे सुनना चाहते हैं। जो उत्तर प्रदेश के हैं, जो मुंबई के हैं, जो पुणे के हैं, गुजरात में क्या देखना चाहते हैं, गुजरात की क्या स्पेशलिटी है, वो कमेंट सेक्शन के अंदर बताएं, ताकि यूनुस भाई आप सबको, हमें, पूरे Pakistan को वो चीजें आप मतलब अपने वक्त के मुताबिक मतलब दिखा सके इजीली, जो जो चीजें मतलब वो दिखा सकते हैं, जो बता सकते हैं।
बात बात सही है।
बहुत अच्छा लगा यूनुस भाई, कोई आखिरी पैगाम देना चाहेंगे ताकि मैं वीडियो को वाइंड अप की तरफ लेके चलूं?
बस बस सब यार अल्लाह पाक सबको खैरियत से रखे, अल्लाह आपको भी जो मुसीबत है अल्लाह उसको हटा दे और आपको भी जल्दी से जल्दी बस ये करे ना। आप पढ़ो पढ़ो लिखो यार, एजुकेशन के ऊपर तवज्जो दो यार। खास पब्लिक को मैं बोलता हूँ कि अकल से अकल अकल देखो, अकल अंदर रखो यार कि यार क्या मैं खाता हूँ तो।
यूनुस भाई बात पता है क्या है, लास्ट में मैं आपको बताता चलूं, Pakistan में तालीम बड़ी महंगी कर दी है।
हाँ,
अब मैंने तो मास्टर्स किया हुआ है, मेरा एमबीए मार्केटिंग है और Pakistan की बड़ी अच्छी टॉप यूनिवर्सिटी के अंदर मैंने जो है तालीम हासिल की है।
हाँ,
लेकिन बहुत सारे लोग हैं जो इतने खर्चा नहीं उठा सकते, तालीम नहीं हासिल कर सकते वो वाली।
हाँ, बात बात सही है।
तो मतलब मजा तो तब है ना जब निचला तबका भी पढ़े।
हाँ, हम लोग पहले निचला तबका की हमारी जितनी भी एनजीओ है, हमारी सोसाइटी है भाई, वो हमको बोलते हैं, हमारा बच्चा जब दसवीं में आ जाता है ना, बराबर चलता है तो सामने से बोलते हैं कि भाई पैसे की जरूरत है, सोसाइटी देगी आपको। बैंक बोलती है सामने से लोन आपको बाहर पढ़ने के लिए जाता है पंद्रह लाख की लोन दो एक टके पे।
क्या कहने, क्या कहने, बहुत दिल खुश हुआ यूनुस भाई, यकीन करें मैं मेरा मेरी तबीयत खुश हो गई आपसे बात करके।
हाँ,
एक गुजराती मुसलमान जो है वो क्या सोच रखता है, ना सिर्फ मुझे पता चला, पूरे Pakistan ने देखा कि आप किस सोच के मालिक हैं और क्या हकीकत है और पाकिस्तानियों को क्या बताया जा रहा है।
बात सही है, बात
अ, बहुत अच्छा लगा, इंशाल्लाह आपके साथ जुड़े रहेंगे और वीडियोस भी मजीद आपके साथ करता रहूंगा।
बात सही है, बात ओके ओके ओके,
बाकी कमेंट सेक्शन के अंदर आप बताइएगा, कोई और पॉडकास्ट करना चाह रहा है वो इंस्टाग्राम पे, व्हाट्सएप के ऊपर भी हमसे राब्ता कर सकता है।
नहीं।
अपने आसपास भारत में जहां भी आप रहते हैं, अगर कुछ लगता है आपको कि कोई पॉजिटिव चीज़ है, कोई आप बताना चाहते हैं, दिखाना चाहते हैं, आप हमसे राब्ता कर सकते हैं। हम आपके साथ ज़रूर मतलब एक सेशन करेंगे। यूनुस भाई को मैं गाहे बगाहे मतलब बुलाता रहूँगा अपने प्रोग्राम्स के अंदर।
हम्म,
बहुत मुझे अच्छा लगा। मेरे अ, अगली वीडियो तक के लिए अपने मेज़बान अली रज़ा को दें इजाज़त। दुआओं में याद रखिएगा, ज़रूर बताइएगा यूनुस भाई की आपको बातें कैसी लगी, यूनुस भाई ने किस तरह का मतलब इंटरव्यू दिया, फीडबैक ज़रूर दिएगा। फीडबैक देने से ही होता है अगले का हौसला बढ़ता है, अगले को पता चलता है कि मेरा मैसेज कहाँ तक गया, कितने लोगों ने देखा।
बात सही
हमारे साथ जुड़े रहिएगा। अल्लाह निगहबान।
है,
बहुत बहुत शुक्रिया यूनुस भाई, बहुत बहुत शुक्रिया।
ओके।